Hello student, welcome to my channel. Student, इस वीडियो में मैंने अम्ल क्षार एवं लवण के सभी टॉपिक को पढ़ाकर खत्म कर दिया है। तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए, सब कुछ आप लोगों का क्लियर हो गया है। तो अगर अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कर देना, ऐसे ही वीडियो आप लोगों को देते रहेंगे। पहला अम्ल, एसिड। एसिड क्या होता है, ठीक है, अम्ल क्या होता है। जैसे अम्ल, क्षार एवं लवण, यहां से आपके तीन टॉपिक बनते हैं, अम्ल, क्षार एवं लवण, और हमें तीनों के बारे में जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। तो पहला अम्ल क्या होता है, वे पदार्थ जो जलीय विलयन में H प्लस आयन देते हैं, hydrogen ion. H plus ion को आप लोग हाइड्रोजन आयन भी कह सकते हैं, ठीक है, मैं उसे शॉर्ट में कह रहा हूं, ठीक है। तो H प्लस आयन या हाइड्रोजन आयन देते हैं, अम्ल कहलाते हैं, ठीक है। ये तो है आप लोगों का परिभाषा, ठीक है। और आप लोग एक परिभाषा पहले जानते होंगे, वे पदार्थ जो स्वाद में खट्टे होते हैं अम्ल कहलाते हैं। लेकिन आपका ये अच्छा परिभाषा है आपका, वे पदार्थ जो जलीय विलयन में H प्लस आयन देते हैं, हाइड्रोजन आयन देते हैं, अम्ल कहलाते हैं। तो ये तो हो गया आपका परिभाषा। अब बात आती है एग्जाम्पल की, इसका एग्जाम्पल क्या होता है तो मैं आप लोगों को बता दूं। पहले आप लोग परिभाषा को नोट कीजिए, फिर मैं आप लोगों को एग्जाम्पल बताता हूं, ठीक है। एग्जाम्पल आपका है HCl, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, या आप लोग लिख सकते हैं C H three C double O H ethanoic अम्ल आदि। और आप लोग जो खट्टे होते हैं उसे लिख सकते हैं, ठीक है, लेकिन मैं यहां तक लिख दिया। तो आप लोग इन दो एग्जाम्पल को नोट कर लीजिए और अम्ल का डेफिनेशन नोट कर लीजिए, ध्यान से देखिए और नोट कीजिए। तो आप लोग इसे नोट कर लीजिए। सेकंड आप लोगों को आता है क्षार, बेस, यानी कि क्षार क्या होता है। देखिए स्टूडेंट, अगर आप लोग अम्ल समझ गए होंगे तो क्षार भी समझ जाओगे। वे पदार्थ जो जलीय विलयन में O H माइनस आयन देते हैं, हाइड्रो हाइड्रोक्सिल आयन। देखिए ये आपका ओ एच माइनस जो आयन है वो हाइड्रोक्सिल आयन है, ठीक है, क्षार कहलाता है। स्टूडेंट वे पदार्थ जो जलीय विलयन में H प्लस आयन देते हैं, H प्लस आयन, वो आपका अम्ल कहलाता है। लेकिन जो O H माइनस आयन देते हैं वो क्या कहलाते हैं, क्षार। लेकिन मैं आप लोगों को अच्छे से देखिए, वे पदार्थ, ध्यान दीजिए, वे पदार्थ जो जलीय विलयन में O H माइनस आयन देते हैं या हाइड्रोक्सिल आयन देते हैं, क्षार कहलाते हैं। तो यहां से आपका क्षार का भी डेफिनेशन कंप्लीट हो जाता है। डेफिनेशन तो आप लोग समझ गए, जो मतलब O H माइनस आयन दे, ठीक है। जैसे आप लोग देखिए, जो आपका O H माइनस आयन देता है, हाइड्रोक्सिल आयन देता है जलीय विलयन में, वो आपका क्षार कहलाता है। अगर बात करें इसके एग्जाम्पल की, तो जैसे आप लोग लिख सकते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, ओ एच आपका है हाइड्रोक्सिल आयन या हाइड्रोक्साइड, ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड।
ये आपका हो गया, ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। तो यहां आपका जो ये सूत्र होता है NaOH, sodium का Na, hydroxide का OH, ठीक है। तो ये होता है आपका सूत्र और इसका एग्जाम्पल। तो आप लोग इससे भी नोट कर लीजिए, अपना एक नोट कॉपी बनाइए और उसमें सब कुछ नोट करते चले जाइए। अगर चैप्टर फर्स्ट नहीं पढ़े हो तो उसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चैप्टर वन जरूर पढ़ना और चैप्टर टू फिर आप लोग नोट कीजिए, ठीक है। तो ये हमारा हो गया क्षार। अब हमारा आता है salt, यानी कि नमक, यानी कि लवण। तो लवण क्या होता है आप लोग समझिए। किसी, देखिए, किसी अम्ल तथा क्षार के उदासीनीकरण अभिक्रिया से प्राप्त उदासीन ठोस लवण कहलाता है। अभी हम लोग पढ़ेंगे आप लोगों का जो अम्ल है और क्षार है उन दोनों के बीच अभिक्रिया, ठीक है। तो पहले यहां देख लीजिए, वो आपके बोर्ड एग्जाम में आते हैं। देखिए, किसी अम्ल तथा क्षार के उदासीनीकरण अभिक्रिया से प्राप्त उदासीन ठोस को लवण कहते हैं। यहां से आपका लवण का परिभाषा बनता है, लेकिन उदासीनीकरण अभिक्रिया होता है एक, उसका भी परिभाषा बनता है। आपको कहना है उदासीनीकरण अभिक्रिया का किसी अम्ल तथा क्षार के अभिक्रिया, ठीक है, अभिक्रिया को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। अगर आपको लवण का कहना है तो किसी अम्ल तथा क्षार के उदासीनीकरण अभिक्रिया से प्राप्त उदासीन ठोस, जो आपको ठोस प्राप्त होता है, ठीक है, उसे लवण कहते हैं। अगर आप लोगों से कह दिया जाए अम्ल और क्षार के बीच अभिक्रिया कराइए, ठीक है, तो अम्ल और क्षार के बीच आप अभिक्रिया कैसे कराएंगे? देखिए, जैसे आप लोग समझिए, अम्ल आप लोग ले लीजिए कौन सा, HCl हाइड्रोक्लोरिक अम्ल प्लस मलेरिया NaOH, ये होता है आपका अम्ल, दिस ये आपका होता है क्षार। अब इनके बीच अगर हम अभिक्रिया कराएं तो अगर देखिए यहां NaCl, इसे हम लोग बाहर निकालेंगे, NaCl plus H2O। पहले आप लोग देखिए बैलेंस है, अगर बैलेंस करना नहीं जानते हो तो सीख लीजिए, मैंने पढ़ा दिया, ठीक है। NaCl, NaCl H2 one one two and O एक, तो ये तो आपका फिलहाल बैलेंस है। यहां आपको मिलता है salt यानी कि लवण, लवण यानी कि नमक, ठीक है, तो नमक मिलता है। तो यही उदाहरण को हम लोग क्या कहते हैं, अम्ल और क्षार के बीच अभिक्रिया। इसी उदाहरण को हम लोग कहते हैं उदासीनीकरण अभिक्रिया, उदासीनीकरण अभिक्रिया, ठीक है, इसी उदाहरण को ही कहते हैं उदासीनीकरण अभिक्रिया, क्योंकि अम्ल और क्षार की अभिक्रिया को ही उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। और अगर लवण का आप लोगों को एग्जाम्पल देना हो, यानी कि रिएक्शन देना हो, तो आप लोगों को यही रिएक्शन देना है लवण के लिए भी, तो आप लोग तीनों के लिए यही दे सकते हैं, ठीक है। तो समझ में आया? तो यहां मैं लिख देता हूं, एक बार आप लोगों को लेना है एच सी एल प्लस आप लोगों को एन ए ओ एच, अगर हम इसकी अभिक्रिया कराते हैं तो आपको मिलता है N A C L plus H two O. इस अभिक्रिया को आप लोग कहते हैं उदासीनीकरण अभिक्रिया, या आप लोग लवण प्राप्त करने में, ये आपका लवण है या नमक है, ठीक है, और इसे अम्ल और क्षार के बीच अभिक्रिया भी कहा जाता है, क्योंकि दिस आपका अम्ल है और ये आपका क्षार है। तो समझ में आया हो, ठीक है। तो समझ में आ गया लवण की परिभाषा। अब आता है pH मान क्या होता है। pH मान, pH मान स्टूडेंट समझिए, देखिए pH मान किसी विलयन में उपस्थित हाइड्रोजन आयन की सांद्रता के ऋणात्मक लघुगुणक को उस विलयन का pH मान कहते हैं। ऋणात्मक लघुगुणक का अर्थ है जो आपका लॉग होता है, आप लोग नाइन्थ में पढ़े होंगे माइनस लॉग, जो आपका लॉग होता है, ठीक है। अभी मैं आप लोगों को बताता हूं, किसी विलयन में उपस्थित हाइड्रोजन आयन की सांद्रता, कोई विलयन है उसमें उपस्थित हाइड्रोजन आयन की सांद्रता, ठीक है, के ऋणात्मक लघुगुणक को उस विलयन का pH मान कहते हैं। इसे आप लोग समझिए, pH मान इक्वल टू क्या होता है, आपका ऋणात्मक लघुगुणक यानी कि माइनस लॉग टेन एंड आप लोगों को हाइड्रोजन आयन की सांद्रता, ठीक है, H plus ion, ये होता है आप लोगों का एग्जाम यानी कि फॉर्मूला, फॉर्मूला, ठीक है। तो इसे आप लोग नोट कर लीजिए। तो ये होता है pH मान का परिभाषा। देखिए pH मान, तो ये था हमारा आज का टॉपिक pH मान। अब हमारा आता है pH स्केल क्या होता है, ठीक है। तो स्टूडेंट pH scale, pH scale क्या होता है, आप लोग देख सकते हैं pH स्केल क्या होता है, ठीक है। यहां आप लोग देखिए pH स्केल, देखिए pH स्केल अम्लों तथा क्षारकों के जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता मापने में प्रयुक्त होता है, pH स्केल कहलाता है। देखिए स्टूडेंट, अगर आपका pH स्केल जो होता है, जैसे अम्ल आपको दे दिया जाए, अम्ल और क्षार दे दिया जाए, इसमें अगर हम pH स्केल को लगाते हैं तो इसमें आपको बताता है हाइड्रोजन आयन की सांद्रता और इसमें भी हाइड्रोजन आयन की सांद्रता बताता है। क्षार में भी थोड़ा H प्लस आयन होता है, बहुत कम, इसलिए अपना लक्षण प्रदर्शित नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो यहां आप लोग देखिए pH स्केल अम्लों तथा क्षारकों के जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता मापने में प्रयुक्त होता है, ठीक है। आइए मैं आप लोगों को बताता हूं। यहां आप लोग देखिए, ये आपका जो सात नंबर होता है ये उदासीन होता है, यानी कि उदासीन जो होते हैं यानी कि नमक, नमक का सात नंबर होता है, ठीक है, यानी कि सात pH मान होता है। इधर आपका H प्लस आयन की सांद्रता में वृद्धि, इधर अगर हम ले जाएंगे यहां तक तो H प्लस आयन में यहां तक, ठीक है, H प्लस आयन में सांद्रता में वृद्धि यहां तक, और इसके बाद अगर हम ले जाएंगे तो H प्लस आयन की सांद्रता में कमी होगी, H प्लस आयन की अम्लीयता, अम्लीयता यानी कि खट्टापन, ठीक है, इसमें कमी होगी, यानी कि इसके इधर सात के नीचे आपके अम्ल होते हैं, मतलब अम्लीय होते हैं। सात के ऊपर इधर की ओर अगर हम चलते हैं तो OH माइनस यानी कि OH माइनस आयन क्या होता है, क्षार होता है, और H प्लस आयन क्या होता है, अम्ल होता है, ठीक है। इतना समझ में आया। यहां देखिए H प्लस तथा OH माइनस आयन की सांद्रता परिवर्तन के pH मान की विभिन्नता, तो ये होता है pH मान, ठीक है। तो इसे मैंने आप लोगों को समझा दिया, आपके बुक में 28 पृष्ठ पर दिया हुआ है, अगर NCERT बुक है तो, ठीक है, तो पढ़ लेना और अच्छे से। तो ये था हमारा pH मान, pH स्केल। तो आइए देखते हैं viranjak churn हम लोग कैसे बनाएं, उसका रासायनिक नाम क्या होता है, अणुसूत्र और अणुभार, भौतिक गुण, रासायनिक गुण और उनके उपयोग, सब कुछ देखेंगे। तो पहला देखिए रासायनिक नाम, जो आपका viranjak churn है उसका रासायनिक नाम क्या होता है। उससे पहले हम लोग अगर अणुसूत्र जान लें तो उनका रासायनिक नाम जान जाएंगे। तो इसका अणुसूत्र मैं आप लोगों को बता दूं, ठीक है, इसका जो अणुसूत्र होता है वो होता है C A O C L two. देखिए C A O C L two, ठीक है, C A O C L two. अगर हम इसके मतलब हिसाब से देखें इसका रासायनिक नाम, तो देखिए सी ए से होता है कैल्शियम, ओ से ऑक्साइड, सी एल टू से क्लोरीन या क्लोराइड, ठीक है, तो आप कह सकते हैं कैल्शियम ऑक्सी क्लोराइड, ठीक है। यहां इसका जो रासायनिक नाम होगा कैल्शियम ऑक्सी क्लोराइड, तो ये होता है इसका रासायनिक नाम कैल्शियम ऑक्सी क्लोराइड, ठीक है। तो याद रखना, यहां आप लोग ऐसे कर दीजिए, ठीक है। तो अगर हम इसका अणुभार देखें तो इसका अणुभार होता है 127, ठीक है, इसका अणुभार, ठीक है।
आप लोग इस सूत्र से भी अणुभार निकाल सकते हैं, इस सूत्र से। तो आप लोग देखिए बनाने की विधि, जो आपका viranjak churn है इसे हम लोग ब्लीचिंग पाउडर भी कहते हैं, आप लोग याद रखना ब्लीचिंग पाउडर। तो आइए हम लोग इसको पहले बनाने की विधि को देखते हैं। जब शुष्क बुझे हुए चूने पर, शुष्क बुझा हुआ चूना, ठीक है, चूने पर क्लोराइड की क्रिया कराई जाती है या क्लोरीन की क्रिया कराई जाती है, यहां आप लोग क्लोरीन भी लिख सकते हैं, क्लोरीन की क्रिया कराई जाती है तो सी ए ओ सी एल टू प्राप्त होता है, यानी कि viranjak churn प्राप्त होता है। ठीक है, क्लोरीन भी आप लोग यहां कह सकते हैं या क्लोराइड की क्रिया कराई जाती है तो सी ए ओ सी एल टू प्राप्त होता है, यानी कि viranjak churn प्राप्त होता है। शुष्क बुझे हुए चूना का सूत्र तो आप लोगों को पता ही होगा, बहुत ही इजी है, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। ठीक है, मैं यहां लिख देता हूं, शुष्क बुझे हुए चूने का सूत्र होता है स्टूडेंट सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। ठीक है, इतना याद रखना, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, ये आप लोग हटा दीजिए। ठीक है, तो ये होता है शुष्क बुझे हुए चूने का सूत्र। और कह रहा है शुष्क बुझे हुए चूने पर जब क्लोराइड की क्रिया कराई जाती है या क्लोरीन की क्रिया कराई जाती है तो शुष्क बुझा हुआ चूना मैं ले लेता हूं सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। ठीक है, अगर इस पे हम क्लोरीन की क्रिया कराते हैं सी एल टू, ठीक है, तो ये आपको प्राप्त क्या होगा, देखिए इसका सूत्र तो आप लोगों को याद ही होना चाहिए। सूत्र होता है सी ए ओ सी एल टू, तो आप लोगों को प्राप्त जो होगा सी ए एंड एक वो आप लोगों को लेना है इसमें से, एंड सी एल टू लेना है, सी एल टू। अब प्लस आप लोग लगाइए, इसके बाद बचता क्या है, सी ए मैंने ले लिया, इसमें से एक ओ ले लिया है, टू एच बचा है और ओ, ठीक है, यहाँ सी एल टू भी गया, तो यहाँ बचा एक ओ और एच टू, तो यहाँ एच टू बचा और एक ओ, यानी कि आपका जल बचेगा। ठीक है, तो बनाने की विधि बहुत इजी है। आप लोगों का यह क्या बना, ये आप लोगों का बना है viranjak churn। Viranjak churn का फार्मूला यही होता है, तो आपका ये बना viranjak churn और इसके साथ आपका बनेगा जल। मैं नाम सभी का लिख लेता हूं, लिख देता हूं आप लोगों के लिए। ये है शुष्क बुझा चूना, शुष्क बुझा चूना, ठीक है, इससे आप लोग क्लोराइड या क्लोरीन भी कह सकते हैं ये, ठीक है। तो ऐसे आप लोगों को viranjak churn को बनाना है, तो आप लोग समझ गए। इसके हम लोग भौतिक गुण को देख लेते हैं। भौतिक गुण क्या होता है, देखिए भौतिक गुण, यह हल्के पीले रंग का चूर्ण होता है, जो आपका ये होता है हल्के पीले रंग का चूर्ण होता है। ठीक है, नंबर सेकंड, यह जल में अल्प विलेय है। देखिए अगर हम इसे जल में डालते हैं तो ये विलेय तो है लेकिन थोड़ा कम विलेय है, यानी कि बिल्कुल नहीं घुल जाता है, मतलब ये थोड़ा कम घुलता है।
ठीक है। तो यह जल में अल्प विलेय है, यह हल्के पीले रंग का चूर्ण होता है। नंबर सेकंड, यह जल में अल्प विलेय है और इसका जलीय रंग दुधिया होता है। अगर हम इसको जल में डाल देते हैं तो जल का वो जो जलीय रंग होगा, जलीय विलयन हमें प्राप्त होगा, उसका रंग दुधिया होगा। ठीक है, इतना तो समझ में आ गया होगा। इसे हम लोग कहते हैं फिजिकल प्रॉपर्टी, यानी कि भौतिक गुण। भौतिक गुण का अर्थ है जो उसमें दिखाई देता है। जैसे पीले रंग का चूर्ण है, या हम जल में डालते हैं तो अल्प विलेय हो जाता है, ठीक है, और इसका जलीय रंग दुधिया होता है, ये सब तो हमें दिखाई देता है, ठीक है। लेकिन आपको रासायनिक गुण में क्या लिखना है, अब इसका रासायनिक गुण नंबर एक, viranjak churn का अम्ल के साथ क्रिया, ठीक है। आप लोगों को लिखना है viranjak churn का अम्ल के साथ क्रिया, ब्लीचिंग पाउडर का अम्ल के साथ क्रिया। तो समझिए, अम्ल आप लोग ले सकते हैं कोई भी, ठीक है। यहां आपको लेना है पहले viranjak churn, यानी कि C A O C L two, सूत्र को याद रखना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, ठीक है। और अगर हम ले लें क्या, H two S O four, ठीक है, तो ये तो अम्ल है, ये आपका viranjak churn है। तो इसका जब हम लोग क्रिया कराते हैं तो क्या होता है स्टूडेंट, मैं आप लोगों को बता देता हूं कि जब हम इसका क्रिया कराते हैं, जैसे जब अम्ल का हम लोग क्रिया कराते हैं तो क्लोरीन गैस निकलता है। हमें पहले तो यहाँ क्लोरीन गैस आपका निकलेगा, ये आप लोग सी एल टू लिख लीजिए, ठीक है, सी एल टू आप लोगों का निकलेगा, चलिए मैं लिख दिया, यानी कि निकलेगा, ऊपर जाएगा, तो सी एल टू आपका बाहर हो गया, ये सी एल टू, ठीक है। तो आपका बचा क्या, ये आप लोग ध्यान से समझिए। आप लोगों को बचा है C A S O four, C A S O four plus, अगर मैं सी ए एस ओ फोर कर देता हूं तो आपका इसके बाद भी कुछ बचेगा, वो है आपका H two O, H two O. चलिए देखते हैं बैलेंस, यानी सी ए सी ए ओ आपका कितना है फाइव, यहां आपका वन है and four five, C L two two है टू, ठीक है। ये ऐसे आपका संतुलित है। तो ऐसे आप लोगों को रासायनिक सूत्र यानी कि रासायनिक गुण लिखना है। दूसरा आप लोग देखिए, इसे जल में घोल कर गर्म करने पर क्लोरीन गैस निकलती है, इसका जलीय रंग दुधिया होता है। जब हम इसे जल में घोलते हैं, यानी कि सी ए ओ सी एल टू को जब हम लोग जल में घोलते हैं एच टू ओ में, तो इसका जलीय रंग जो होगा वो दुधिया होगा, यानी कि सी ए ओ एच का होल ट्वाइज आपको प्राप्त होगा, प्लस आपको ये गैस निकलेगा, सी एल टू गैस निकलेगा। तो ये होता है हमारा दूसरा केमिकल प्रॉपर्टी। इसका उपयोग मैं आप लोगों को दो तीन बता देता हूं ताकि आप लोग उपयोग भी समझ जाएं, ठीक है। नंबर फर्स्ट, ऑक्सीकारक के रूप में इसका उपयोग हम लोग ऑक्सीकारक के रूप में करते हैं, यहां याद रखना, ऑक्सीकारक के रूप में।
नंबर सेकंड, पेयजल को जीवाणु रहित बनाने में, यानी कि पीने वाले जल को जीवाणु रहित बनाने में, ठीक है। नंबर थर्ड, ऊन को सिकुड़ने से बचाने के लिए, यानी कि जो आपका ऊन होता है उसे सिकुड़ने से, यानी कि सिकुड़ जाता है उससे बचाने के लिए, ठीक है, सिकुड़े ना, ठीक है, तो ऊन। तो ये है, मैंने आप लोगों को तीन बता दिए इंपॉर्टेंट जो। तो आइए अब हम लोग देखेंगे Baking soda कैसे बनाएं और plaster of paris कैसे बनाएं, ठीक है। तो आइए मैं आप लोगों को पहले Baking soda को हम लोग खाने वाला सोडा भी कहते हैं, तो ये याद रखना, Baking soda जो होता है उसे खाने वाला सोडा भी कहते हैं, इतना आप लोगों को याद रखना है। तो पहले हम लोग देखेंगे बेकिंग पाउडर भी इसे कहते हैं। तो आइए देखते हैं, पहला आप लोग देखिए रासायनिक नाम इसका क्या होता है। रासायनिक नाम, रासायनिक नाम आप लोगों को मैं बता देता हूं। इसको जानने से पहले आप लोग इसका अणुसूत्र जानिए, ठीक है, रासायनिक सूत्र या अणुसूत्र। तो ये होता है student N A H C O three, ठीक है, N A H C O three, N A H C O three. अगर हम बात करें तो इसका रासायनिक नाम क्या होगा, एन ए से सोडियम, एच से बाई, सी ओ थ्री से कार्बोनेट, यानी कि सोडियम बाई कार्बोनेट इसका रासायनिक नाम होगा। एन ए से सोडियम, एच से बाई, सी ओ थ्री से कार्बोनेट। तो इसका रासायनिक नाम होगा सोडियम बाई कार्बोनेट। अगर हम लोग देखें अणुभार, तो आप लोग देखिए सोडियम यानी कि इसका परमाणु क्रमांक होता है ग्यारह, इसका लगभग दो गुना होता है भार, तो सोडियम का होता है तेईस, ठीक है, ग्यारह दूना बाईस, लेकिन आप लोगों का तेईस होता है पॉइंट को लेकर। तो ये हो गया आपका तेईस प्लस एच यानी कि हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का होता है एक, ठीक है, हाइड्रोजन का एक, और सी आपका कार्बन, कार्बन का आप लोगों का कितना होता है सिक्स, परमाणु क्रमांक उसका दो गुना ट्वेल्व। अगर हम बात करें ऑक्सीजन की, एक ऑक्सीजन का होता है कितना एट, और एट दूनी सोलह, यानी कि सोलह आप लोगों का एक का होगा, लेकिन यहाँ तीन है तो इसलिए एट आप लोगों का होगा परमाणु क्रमांक और सोलह परमाणु भार, और तीन का कितना होगा अड़तालीस, ठीक है, तो ये होगा प्लस अड़तालीस। तो ये आप लोगों का बराबर किसके हो जाएगा, अगर हम इस सबको जोड़ें तो आठ दो दस एक ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह के चार, चार दो चार एक पांच एक छह दो, देखिए आपका ये हो गया एट, ठीक है। तो ये हो गया आपका, इतना होता है इसका अणुभार। ये आप लोग देखिए चार एक पांच दो सात एक हासिल आठ, ठीक है, तो ये आपका होता है चौरासी जो है इसका अणुभार, ठीक है। तो ये सब तो आप लोगों की एक छोटी सी बात थी, क्योंकि आपके ये बहुविकल्पीय में आते हैं, इसका अणुसूत्र, इसका अणुभार, इसका रासायनिक नाम, ठीक है, तो इसको भी कंप्लीट करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। लेकिन सबसे मेन पॉइंट है इसे कैसे बनाते हैं, हम इसे कैसे बनाएं, ठीक है, तो ये आप लोग समझिए।
तो इसका हम लोग आप लोगों को बनाने को बताते हैं, बनाना कैसे है। यह सोडियम हाइड्रोक्साइड के सांद्र विलयन में अधिक मात्रा में, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड CO2 प्रवाहित करने पर जो हमें प्राप्त होता है Baking soda प्राप्त होता है। यह सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड का मैं आप लोगों को फार्मूला बता देता हूं, NaOH, ये होता है सोडियम हाइड्रोक्साइड का फार्मूला, ठीक है। यानी कि आप लोग कह सकते हैं जब NaOH के सांद्र विलयन में अधिक मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि CO2 प्रवाहित किया जाता है तो Baking soda प्राप्त होता है। बहुत इजी है, ध्यान से समझिए। यह सोडियम हाइड्रोक्साइड के सांद्र विलयन, सांद्र विलयन का अर्थ क्या होता है, सांद्र यानी कि थोड़ा गाढ़ा विलयन, ठीक है, में अधिक मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि CO2 प्रवाहित किया जाता है तो हमें Baking soda प्राप्त होता है। अगर हम इसके रिएक्शन की बात करें तो आप लोगों को लिखना है NaOH और इसमें हमें प्रवाहित करना है CO2, ठीक है, और हमें लगाना है एरो, ठीक है, और हमें प्राप्त क्या होगा, हमें प्राप्त क्या करना है ये पहले समझिए, हमें प्राप्त क्या करना है। तो स्टूडेंट यहां आप लोग देखिए ध्यान से, यहां हमें टू कर देना है, ठीक है, टू, और हमें प्राप्त होगा Na, हमें टू करना है इसलिए Na हमने इसलिए टू कर दिया क्योंकि यहाँ Na की संख्या टू है और यहाँ टू कर दिया, ठीक है। अब यहाँ हमारा CO, ठीक है, अब यहाँ हमें ए टू लेना है और यहाँ से आपको एक लेना है, ठीक है, दो है तो सी ओ थ्री, ठीक है। अब आपका दो एच सीधा बचा हुआ है और यहां से मैंने एक ओ लिया था तो यहां आपका एक वो बच गया। अभी हमारा नहीं बना, ये हमारा बना है सोडियम कार्बोनेट, ठीक है, लेकिन हमें सोडियम बाइकार्बोनेट बनाना है, ठीक है, तो हम एक बार और करेंगे, जैसे एन ए टू यही लेना है, यही आपको उठा के रख दीजिए, C O three plus H two O, ठीक है, प्लस एच टू ओ, फिर से हम कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करते हैं, ठीक है, तो हमें प्राप्त होगा एन ए टू और यहाँ एक एच ले लीजिए यहाँ से सी ओ थ्री, ठीक है, एन जो आपका है देखिए यहां आप लोगों को प्राप्त होगा N A two C O three, यानी कि एच आप लोगों को लगाना है N A two C N A two H C O three, ठीक है, यहां आप लोगों को लगाना है N A H C O three, ठीक है, N A H C O three. यहां आप लोगों का जो सूत्र होता है N A H C O three होता है, लेकिन आप लोग यहां देखिए, यहां अगर मैं टू लगा दूं, टू, तो देखिए यहां आपकी कार्बन की संख्या, यहां आप लोग सोडियम की संख्या दो है, यहां भी दो है, एच की संख्या दो है तो यहां भी दो है, और यहां आपकी सी की संख्या दो है तो यहां एक एक दो, और यहां सिक्स है, ओ की संख्या दो एंड तीन पांच एक छह, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका बैलेंस हो जाता है और हमें प्राप्त होता है, होता है two N A H C O three. ये आपका होता है क्या, ये आप लोगों का होता है Baking soda, अगर हम इसे कहें तो कह सकते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है। अगर मैं आप लोगों को एक छोटा सा ट्रिक बताता हूं, ये तो आप लोग लिखे, यह सोडियम हाइड्रोक्साइड के सांद्र विलयन में अधिक मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करने पर यह प्राप्त होता है। लेकिन एक छोटा सा देखिए, अगर हम इसे दूसरे विधि से लिखें तो आप लोग लिख सकते हैं Na2CO3 sodium carbonate के जलीय विलयन H2O में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करने पर क्या बनता है, Baking soda. देखिए यहां से दूसरा आप लोग बनाने की विधि लिख सकते हैं, ठीक है, ये भी सही है, लेकिन इसे भी लिख सकते हैं। सोडियम कार्बोनेट के जलीय विलयन यानी कि H2O में CO2 प्रवाहित करने पर Baking soda प्राप्त होता है। लेकिन मैंने आप लोगों को ये थोड़ा सा हार्ड है, लेकिन आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा है, ठीक है। तो आप लोगों को I hope समझ में आ गया होगा। अब इसका भौतिक गुण मैं एक ही लाया हूं, ठीक है, नहीं इसका मैं आप लोगों को दो भौतिक गुण बता देता हूं। यह सफेद क्रिस्टलीय, यह एक सफेद क्रिस्टलीय जल में अल्पविलीय पदार्थ है, यानी कि ये एक सफेद क्रिस्टलीय है, ठीक है, सफेद क्रिस्टलीय है। खाने वाला सोडा, आप लोग सोडा देखे होंगे जो खाया जाता है, ठीक है, तो वो एक सफेद रंग का होता है, जल में अल्पविलीय पदार्थ है। इससे अगर हम जल में घोलें तो सरफ यानी कि निरमे की तरह मतलब अल्पविलीय होता है, बिल्कुल नहीं घुल जाता है, ठीक है। इसका जलीय रंग अम्लीय होता है। इसका जलीय रंग अम्लीय इसलिए होता है कि क्योंकि इसमें H plus ion है, H है तो ये H plus ion है, ठीक है, इस पे H plus होता है, ठीक है, तो ये आपका हो जाता है अम्लीय, इसलिए अम्लीय होता है क्योंकि जलीय विलयन H plus ion देते हैं तो वो आपका अम्लीय होता है, लेकिन OH माइनस आयन दे तो आपका क्षारीय होता है। तो ये हुआ इसका फिजिकल प्रॉपर्टी यानी कि भौतिक गुण। अगर हम इसकी एक रासायनिक गुण देखिए, रासायनिक गुण, इसे गर्म करने पर Na2CO3 तथा CO2 में टूट जाता है। देखिए सब लिखा हुआ है। अगर हम Na2, sorry, NaHCO3 को गर्म करते हैं, ठीक है, इसे अगर हम लोग गर्म कर देते हैं तो क्या होता है, मैंने अभी बताया ये टूट जाता है। किसमें टूट जाता है, आइए मैं आप लोगों को बताता हूं। ये आपका जो टूटेगा सोडियम कार्बोनेट प्लस आप लोग यहां लिखा हुआ है जल, यानी कि सॉरी CO2, ठीक है, CO2, CO2। तो देखिए आप लोग यहां देखिए बैलेंस है Na2 और यहां आप लोगों को 2 लगाना पड़ेगा, 2, ठीक है, और C यहां देखिए C आपका 2 है तो यहां आप लोगों का C 2 है, लेकिन यहां H एक भी नहीं है तो H आप लोग यहां H2O कर दीजिए। अब देखिए H आपका 2 हो गया क्योंकि 2 यहां है और 2 यहां, अब O की संख्या 3 2 5 1 6, 3 दूनी 6। तो इस प्रकार से अगर हम इसे गर्म करते हैं तो सोडियम कार्बोनेट तथा CO2 कार्बन डाइऑक्साइड में टूट जाता है। आप लोग और भी कह सकते हैं सोडियम कार्बोनेट कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल में टूट जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका ये केमिकल प्रॉपर्टी होगा।
एक और आप लोग देख लीजिए, फिर हम लोग plaster of paris देखते हैं। तनु अम्लों के साथ क्रिया करने पर लवण जल तथा CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, ठीक है। तो तनु अम्ल के साथ अगर हम इसकी क्रिया कराते हैं, किसकी, NaHCO3 की अगर हम HCl के साथ यानी कि तनु अम्ल के साथ क्रिया करा दें, ठीक है, मैंने HCl के साथ क्रिया कराया तो आप देखिए यहां आपका बनेगा NaCl, यानी कि मैंने यहां से Na ले लिया, यहां से Cl ले लिया, प्लस आप लोग देखिए H2O क्या बनेगा, H2O। देखिए लवण NaCl है, मैंने पढ़ाया है लवण, आप लोग देख लेना, जल H2O है प्लस CO2। अगर मैं देखूं तो आप लोग देखिए यहाँ Na एक है, Na एक है, Cl एक है, Cl एक है, H की संख्या दो है, यहाँ भी H की संख्या एक एक दो है और O की संख्या आपका एक दो तीन, यहाँ तीन है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये इसका दूसरा रासायनिक गुण है। अब मैं आप लोगों को plaster of paris बनाना बताता हूं। Plaster of paris कैसे बनाएं, बहुत ही छोटा सा टॉपिक है और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। तो देखिए रासायनिक सूत्र इसका क्या होता है plaster of paris का, तो मैं आप लोगों को बताऊंगा इसका पहले रासायनिक सूत्र, ठीक है। तो इसे जब हम लोग 120 डिग्री सेल्सियस से 130 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करते हैं तो क्या बनता है, plaster of paris. किसको गर्म करते हैं, कैल्शियम जिप्सम को। यहां मैं इसका रासायनिक नाम बता देता हूं, कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। अगर हम इसकी सूत्र की बात करें रासायनिक सूत्र का, तो वो क्या होता है, बहुत ही आप लोग समझ लीजिए, CaSO4 into half H two. ठीक है स्टूडेंट, थोड़ा स्थान कम है तो सॉरी। देखिए यहां पर रासायनिक सूत्र ये होता है और रासायनिक नाम ये होता है, और बनाने की विधि इस जिप्सम को, जिप्सम की सूत्र क्या होता है आप लोग समझिए, जिप्सम का सूत्र यहां मैं आप लोगों को बताता हूं, CaSO4 into two H two, ठीक है, टू एच टू ओ है, ठीक है। तो यहां अगर हम जिप्सम को 120 डिग्री सेल्सियस से 130 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करते हैं तो plaster of paris प्राप्त होता है। यहां आप लोग सेल्सियस लगा दीजिए, ठीक है। तो आगे देखते हैं, इसका हम लोग रिएक्शन पहले देखेंगे तभी समझ पाओगे, वरना समझ नहीं पाओगे, ठीक है। रिएक्शन को समझो। देखिए जैसा gypsum CaSO4 into two H two O, इससे हम लोग ए हीट करेंगे, हीट 120 से 130 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, इतने पे। तो अगर हम लोग गर्म करते हैं तो आप लोग समझिए क्या प्राप्त होगा, आप लोगों को प्राप्त होगा पहले तो जिप्सम। जैसे जिप्सम मैंने गर्म किया तो आप लोगों को plaster of paris प्राप्त होगा, C S O four into half H two O, ठीक है।
अब यहाँ देखिए सी एस ओ फोर निकल गया और यहाँ से हाफ एच टू ओ निकल गया। अभी आपका बचा कितना है एच टू ओ, वो मैं आप लोगों को बताता हूँ, ठीक है। हाफ यानी कि अगर आप लोग समझिए हाफ निकल गया एक में से, तो आप लोगों का बचेगा three upon two H two O. अगर आप लोगों को प्रूफ चाहिए तो मैं आप लोगों को बताता हूँ कैसे निकला, कैसे ये आया। देखिए अगर हम एक बटा दो प्लस एक बटा तीन को जोड़ दें, सॉरी थ्री अपान टू को, ठीक है, तो टू और टू तो बराबर है अपान वन एंड फोर, यानी कि आपका टू के बराबर हो गया, यानी कि two, two H two O के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर हम इसे गर्म करते हैं 120 डिग्री सेल्सियस से 130 डिग्री सेल्सियस पर, तो हमें क्या प्राप्त होता है, ये पहले आप लोग समझिए क्या है, ये क्या है, जिप्सम। ये आप लोगों का क्या है, क्या बना, ये आप लोगों का बना है plaster of paris. ये आप लोगों का क्या है, जल, ठीक है। तो समझ में आया। अगर कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं आप लोगों का क्लियर करा दूंगा, ठीक है। अगर हम इसकी गुण की बात करें तो plaster of paris सफेद रंग का चूर्ण होता है। समझो जब किसी मतलब व्यक्ति की हड्डियां टूटती हैं, यानी कि हड्डी टूट जाता है, तो उस पर जो प्लास्टर चढ़ाया जाता है वही प्लास्टर plaster of paris होता है। और उसका रंग अगर आप लोग देखे होंगे तो वो व्हाइट कलर का होता है, चूना के मॉडल होता है, ठीक है। तो इसलिए उसका जो कलर होता है वो सफेद रंग का होता है। और आप लोग लिख सकते हैं वो जो होता है सफेद रंग का होता है और वो मतलब काफी कठोर होता है, ठीक है। यहां आप लोग दूसरा देखिए, तेज गर्म करने पर निर्जल सी ए एस ओ फोर में बदल जाता है, यानी कि अगर हम इसे तेज गर्म करें तो ये किस में बदल जाता है, सी ए एस ओ फोर में, ठीक है। किसको, plaster of paris को। तो कैसे बदल जाता है मैं आप लोगों को बताता हूं। यहां देखिए सी ए एस ओ फोर, ठीक है, यहां आप लोग देखिए इसको हम लोग टू लगा देते हैं, ठीक है। देखिए हम ऐसे इसे, इसका सूत्र ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, इंटू एच टू ओ को ऐसे अगर हम लोग इसे तेज गर्म करते हैं, ऐसे भी आप लोग इसका सूत्र लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो तेज गर्म करने पर आपका किसमें टूट जाता है, two C S O four में, और आपका बचता है एच टू ओ। तो I hope कि आप लोगों को ये तो समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो समझ में आ गया हो तो बहुत ही अच्छा है। अब हमें आगे देखिए क्या करना है। देखिए ये आपको मैंने नीचे टू क्यों लिखा, अगर ये ऊपर जाएगा तो हाफ एच टू ओ बन जाएगा, ठीक है, तो इसलिए मैंने लिखा है। तो यहां आप लोग देखिए इसके हो गए गुण। अब हम इसके उपयोग की बात करें, उपयोग, तो इसके उपयोग मैं आप लोगों को बताता हूं। उपयोग तो आप लोग जानते हैं, नंबर एक उपयोग, टूटी हुई हड्डी को जोड़ने के लिए। अगर किसी व्यक्ति की हैंड है और वो टूट जाता है तो वहां आप लोग प्लास्टर चढ़ा देते हैं, यानी कि डॉक्टर लोग, तो उसी प्लास्टर को जो चढ़ाया जाता है उसी को plaster of paris कहते हैं। तो टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने के लिए, सजावट का सामान बनाने के लिए, देखिए कहीं कहीं सजावट का सामान जो होता है यानी कि इसी से ही बनाया जाता है, ठीक है स्टूडेंट। तो सजावट का सामान बनाने में और मूर्तियां तथा खिलौना बनाने में, मूर्तियां तथा खिलौना बनाने में, ठीक है स्टूडेंट, मूर्ति तथा खिलौना बनाने में, ठीक है, ठीक है, अच्छा बना है, ठीक है। सांचा बनाने में, देखिए सांचा जैसे कोई चीज है उसका हम लोग सांचा बनाए, जैसे ऐसे ये सांचा है, ठीक है, इसमें अगर कोई चीज रख दें, मतलब जैसे सीमेंट से रख दें तो वो एक प्रकार से सांचा बन जाएगा, ठीक है। ये सांचा बन गया, इसमें आप लोग चाहे जो बना लो इस साइज का, ठीक है, या मूर्ति का सांचा बन गया उसमें आप लोग डाल दो तो मूर्ति भी बन जाएगा। तो स्टूडेंट ये थे plaster of paris और Baking soda बनाना, ठीक है, उनके भौतिक गुण, रासायनिक गुण और सब कुछ। तो स्टूडेंट अगर आप लोगों को ये पूरा वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, ताकि सभी बच्चे जुड़कर इस चैनल से तैयारी कर सकें और 2021 में अच्छे से अच्छे मार्क ला सकें और सब पढ़कर आगे जाएं। तो स्टूडेंट ये था हमारा lesson number two. Lesson number two student यहीं पर समाप्त हो जाता है, ठीक है स्टूडेंट। लेसन नंबर टू जो है आपका यहीं पर समाप्त हो जाता है। अब हम लोग अगले वीडियो से लेसन नंबर थर्ड स्टार्ट करने वाले हैं, लेकिन आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा जितना लाइक आएगा उतना ही जल्दी मैं आप लोगों को लेसन नंबर थर्ड स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है स्टूडेंट। तो ये था हमारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और हमारे चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, और जो भी क्वेरीज हो आप लोग कमेंट बॉक्स में कर दीजिए, मैं आप लोगों को कमेंट जो है उसका रिप्लाई जरूर करूंगा और आप लोगों का सॉल्व जरूर कर दूंगा। तो स्टूडेंट फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।